वंदे मातरम साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Examen-Suresh Malviya Sir पर। दोस्तों, वन विभाग और जेल विभाग के अंतर्गत जो आपकी वन रक्षक, क्षेत्र रक्षक, जेल प्रहरी और जो सहायक जेल अधीक्षक की जो भर्ती आई हुई है, उससे रिलेटेड आपकी बहुत सारी क्वेरीज सामने आ रही हैं। जो आपकी पहली क्वेरीज आई थी कि कितने ज़िले भरना है, तो इसके लिए मैंने वीडियो बना दी है, बाकी इस वीडियो में भी मैं बता दूंगा। दूसरी चीज़ कि फ़ीस कितनी लग रही है, फ़ीस डबल हो जा रही है जैसे ही पेपर को एक से ज़्यादा सेलेक्ट करते हैं तो। तो किस पेपर में फ़ीस डबल हो रही है, कितने पेपर होंगे आपको, है ना। फिर इसके बाद आपके क्वेश्चन आ रहे हैं कि, कि क्या PET दो बार दे सकते हैं क्या, कि जैसे कि जेल प्रहरी के लिए और सहायक जेल अधीक्षक के लिए नाम आ जाएगा, तो जैसे कि जेल अधीक्षक की रनिंग फेल हो जाएंगे तो क्या जेल प्रहरी की रनिंग देने को मिलेगी, vanrakshak की रनिंग देने को मिलेगी या नहीं मिलेगी, और प्राथमिकता को कैसे भरें। तो दोस्तों इन्हीं सभी बिंदुओं पे डिस्कशन करेंगे और फॉर्म भरने से पहले आप वीडियो को बहुत अच्छे से देख लीजिएगा। जो भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में, टेलीग्राम में पूछ लीजिएगा, इसके बाद फॉर्म भरिएगा। और जो लोग फॉर्म भर चुके हैं वो फॉर्म को एडिट ज़रूर कर लें अगर कुछ उन्होंने गलत कर दिया है तो, नहीं तो आपके फॉर्म रिजेक्ट हो सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Examen-Suresh Malviya Sir चैनल द्वारा कभी भी आपको कोई भी गलत जानकारी नहीं दी जाती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि फ़ीस कितनी लगेगी। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये नोटिफिकेशन का पहला पेज है। यहाँ पर सिंपल लिखा है कि पाँच सौ रुपये प्रति प्रश्न पत्र और ढाई सौ रुपये प्रति प्रश्न पत्र, यानी कि आप जितने पेपर को सिलेक्ट करेंगे उतनी आपकी फ़ीस लगेगी, ठीक है ना। अब कितने पेपर होंगे ये आप देख पाएंगे। प्रति प्रश्न पत्र का मतलब ये है कि पेपर एक से ज़्यादा तो आपके होने वाले हैं। अब कितने पेपर होने वाले हैं ये देखते हैं। देखिए यहाँ पर आप जब सिलेबस में जाएंगे, पाठ्यक्रम अध्याय फोर में लिखा हुआ है कि vanrakshak, क्षेत्र रक्षक एवं जेल प्रहरी, इनका एक प्रश्न पत्र होगा। vanrakshak का, क्षेत्र रक्षक का, जेल प्रहरी, यानी कि अगर आप इन तीनों के लिए फॉर्म भरेंगे तो आपकी एक ही फीस लगेगी, चाहे ढाई सौ लगे या पाँच सौ लगे, एक ही फीस लगेगी। जैसे ही आप सहायक जेल अधीक्षक के पद को टिक करते हैं तो आपकी फीस हो जाएगी डबल, यानी कि ये जो पद हैं आपके, इनमें टेन प्लस टू के अंतर्गत जो आपका सिलेबस रहेगा, दसवीं क्लास की जो अकॉर्डिंग आपका सिलेबस रहेगा, पेपर आपका थोड़ा सा लेवल कम आएगा। सिलेबस वही है, सामान्य ज्ञान, हिंदी, अंग्रेजी, गणित और विज्ञान। पांच भाग हैं, बीस बीस नंबर के पांच पार्ट आपके आएंगे, लेकिन थोड़े इजी आएंगे। वहीं अगर आप बात करें किसकी, सहायक जेल अधीक्षक की, तो इसका पेपर अलग लेंगे, क्योंकि ये जो स्नातक स्तर का पेपर है, और स्नातक स्तर के पेपर में आपके क्वेश्चन आंसर जो हैं, जो भी आपसे पूछा जाएगा, जो भी ये पांच सब्जेक्ट आपके ऊपर दे के रखे हैं, इनका लेवल थोड़ा सा, इनका स्तर थोड़ा सा बढ़ा के पूछा जाएगा। तो सिंपल सी बात, आपके दो डाउट यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे कि कितने पेपर होंगे। पहला आपका डाउट क्लियर हो गया कितने पेपर होंगे, तो साहब दो पेपर होंगे। एक पेपर vanrakshak क्षेत्र रक्षक जेल प्रहरी के लिए एक फीस लगेगी, एक पेपर होगा। दूसरा पेपर आपका होगा किसके लिए, सहायक जेल अधीक्षक के लिए। ठीक है, कितनी फीस लग रही है ये डाउट भी आपका क्लियर हो गया है। ठीक है, अब प्राथमिकता कैसे दें, जिला कैसे भरें, इसके बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, तो आप वीडियो देख लेना। मैंने यहाँ पर बता दिया है, पूरी वीडियो में समझाया है कि आपको सिर्फ एक ही जिला भरना है। नोटिफिकेशन में साफ-साफ लिखा है कि एक ही जिला भरना है। और प्राथमिकता के लिए मैं आपको बता दूं तो दोस्तों प्राथमिकता आप जो भी देंगे मैं आपको बता दे रहा हूं। सबसे पहले आप अगर आप सहायक जेल अधीक्षक भरना चाहते हैं तो इसको प्राथमिकता दें, फिर जेल प्रहरी क्योंकि ये बीस हज़ार दो सौ शायद इसका ग्रेड पे है, और बाकी इसके बाद आप क्षेत्र रक्षक को दें जो कि राज्य स्तर का पद है, vanrakshak जिला स्तर का पद है, जिसको भी आपको देना है ऐसे आप प्राथमिकताएं दे सकते हैं अपने हिसाब से। केवल चार ही पॉइंट टिक होंगे, एक जेल अधीक्षक का, एक जेल प्रहरी का, एक क्षेत्र रक्षक का, और इनमें से कोई भी एक जिले से आप vanrakshak का फॉर्म भर सकते हैं। एक से ज़्यादा जिला भरेंगे तो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई है। मैंने यहाँ पर बता दी है कि यहाँ पर लिखा है एक से अधिक जिले के लिए आवेदन करने पर आवेदन अमान्य कर दिए जाएंगे। अब रही बात क्या, अब बात आपकी आती है कि साहब फिजिकल कितने होंगे। PET जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है क्या वो दो बार देने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो दोस्तों सिंपल सी बात है, इसके बारे में अलग-अलग आपकी रूल बुक दे के रखी हैं और अलग-अलग आपके फिजिकल टेस्ट हैं। आप अगर देखेंगे कि vanrakshak और क्षेत्र रक्षक के लिए एक जैसा है, फिर आप देखेंगे कि जेल प्रहरी के लिए दो मिनट पचास सेकंड का टाइम दिया गया है, है ना, और सहायक जेल अधीक्षक के लिए दो मिनट चालीस सेकंड का टाइम दिया गया है, और अलग-अलग उसमें अपनी दक्षताएं मांगी गई हैं। तो दोस्तों सीधी सी बात है कि आपके फिजिकल अलग-अलग ही होंगे, है ना। अगर आपने जेल अधीक्षक का कट ऑफ भी क्लियर कर लिया है तो आपको जेल अधीक्षक की फिजिकल भी देने को मिलेगी, और vanrakshak और क्षेत्र रक्षक का कट ऑफ कर लिया है तो vanrakshak क्षेत्र रक्षक का फिजिकल देने को भी मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो I think यहाँ पे आपके डाउट क्लियर हैं। अब जहाँ तक मुझे ऐसा समझ में आ रहा है कि vanrakshak और क्षेत्र रक्षक का जो फिजिकल लेंगे वो एक साथ फिजिकल लेंगे, और जेल अधीक्षक और जेल प्रहरी का जो फिजिकल लेंगे वो फिजिकल शायद एक साथ हो सकता है, क्योंकि जिसने जेल अधीक्षक का फिजिकल निकाल लेगा, देखो दो चीज़ हैं, एक जेल प्रहरी है, एक जेल अधीक्षक है। कोई इंसान जेल प्रहरी का और जेल अधीक्षक का अगर फिजिकल निकालता है, यानी कि कट ऑफ क्लियर करता है और जेल अधीक्षक का फिजिकल निकाल लिया, तो उसके लिए तो ऑटोमेटिक माना जाएगा कि वो जेल प्रहरी का फिजिकल पास कर सकता है, ठीक है ना। लेकिन ये लोग चाहें तो हो सकता है कि जेल प्रहरी के लिए अलग से भी ये फिजिकल करवा लें, लेकिन अभी इतना तो आप समझिए कि दोनों के फिजिकल आपके अलग-अलग होने वाले हैं। और जैसे ही आपके फिजिकल कंप्लीट होंगे तो देखो यहाँ पर आपके 10 गुना अभ्यर्थियों को लेंगे, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पर देखना है कि जैसे ही आपके फिजिकल कंप्लीट होंगे उसके बाद हो सकता है कि कोई इंसान को जिसने vanrakshak क्षेत्र रक्षक सभी कट ऑफ क्लियर करे हैं और जेल अधीक्षक में वो मेरिट से बाहर हो गया और उसने उसको इनका फिजिकल नहीं देने दिया गया, तो और इनमें इनके कट ऑफ से उसके फाइनल में ज़्यादा नंबर है, तो आप समझ सकते हैं तो उसके साथ तो नाइंसाफ़ी हो जाएगी ना कि उसने जेल अधीक्षक का जो प्रथम चरण का परिणाम तो क्वालिफाई कर लिया, लेकिन उसके कारण उनको इनसे बाहर कर दिया गया। तो, तो आप खुद सोच लो, इतना मूर्ख तो कोई होगा नहीं, ऐसे आपको बाहर नहीं करेंगे। आपको जिसका भी आप कट ऑफ क्लियर करेंगे उसका आपसे फिजिकल दिलवाया जाएगा और फिर आपकी एक फाइनल मेरिट लगेगी, जो भी आपने प्राथमिकता दी है उस आधार पे आपको आपकी सीट मिल जाएगी, चाहे जेल अधीक्षक मिले, चाहे जेल प्रहरी या फिर आपकी क्षेत्र रक्षक या वन रक्षक, जो भी आपको पोस्ट मिले वो मिल जाएगी और इसके लिए वेटिंग लिस्ट भी बनेगी। तो दोस्तों आपके डाउट क्लियर हो चुके होंगे इस वीडियो में। कितने ज़िले भरे मैंने बता दिया है, एक ही ज़िला भरना है vanrakshak के लिए। कितनी Fees लग रही है दोस्तों, vanrakshak, क्षेत्र रक्षक और जेल प्रहरी के लिए एक Fees है, और अगर आप जो sahayak jail adhikshak का पद भरते हैं तो Fees डबल हो जाएगी। प्राथमिकता कैसे दें दोस्तों, मैंने बता दी है, sahayak jail adhikshak सबसे पहले दें, फिर जेल प्रहरी जिसकी तनख्वाह ज़्यादा है और पद भी अच्छा है, फिर क्षेत्र रक्षक vanrakshak में से कोई दे सकते हैं आप लोग। कितने पेपर होंगे तो दोस्तों पेपर 2 होंगे। किस किस के लिए, vanrakshak, क्षेत्र रक्षक और जेल प्रहरी के लिए एक पेपर जो कि आसान होगा, सिलेबस सेम है, और sahayak jail adhikshak के लिए एक अलग पेपर होगा, ठीक है। रिजल्ट एक साथ आएगा, कट ऑफ सबकी अलग-अलग दे के रखेंगे आपको, और फिजिकल आप ज़रूर 2 बार दे सकते हैं, कोई इसमें निसंदेह कोई भी डाउट नहीं है। आप मान के चलिए जो भी गाइडलाइंस आएंगी अपडेट मैं आपको कर दूंगा, लेकिन यही मानिए कि आपके फिजिकल अलग-अलग फिजिकल आपके होंगे, और ऐसा नहीं है कि आपने आ, रिजल्ट आया प्रथम चरण का तो आप सबके कट ऑफ पार कर गए और आपको जेल अधीक्षक का दिलवा लिया, उसमें आप रनिंग भी पास कर गए, मेरिट आउट हो गए, तो आप vanrakshak से भी आउट हो गए। ऐसा नहीं होगा, सबके फिजिकल आपके होंगे और जिस भी कैटेगरी की मेरिट में आएंगे आप वो पद आपको पदानुक्रम के अनुसार मिलेगा। I think आपके सारे डाउट मैंने क्लियर कर दिए हैं। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करके जाना और टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन कर लेना। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम।